कौन सा है जिसके पीछे पूरी पूरी दुनिया भाग रही है sexual pleasures की तरफ sex की तरफ कुछ लोग में देख रहा हूं जो especially जो एज में थोड़ से ज्यादा है वो ऐसे हो गए मेरी ये बात से अरे भाई ये क्या बोल दिया S.E.X ये वर्ड कहां से वो से बाहर आगया टेक्स में मज़ा है या नहीं है घरम नहीं आरी पॉब्लिक में येस अरे बहुत मज़ा है कौन कहता है मज़ा नहीं है कौन कहता है मज़ा नहीं है और अगर मज़ा नहीं होता तो हमारे देश की समसो करोड की आबादी कैसे होती लोग कर क्या रहे है एक स्टूडेंट की लाइफ की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिसके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा जिसके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा students की हिम्मत नहीं हो रही है बात बोलने की यहाँ पर क्योंकि बहुत सारे और भी लोग बैठे हुए है लेकिन जड़ क्या है problem कि मैं वो समझ सकता हूँ क्योंकि मैं उस face से निकल चुका हूँ मैं कोई 50 साल पुरान आज में नहीं हूँ अरे भाई मैं समझ सकता हूँ आपके ओपर क्या बीत रही है मैं समझ सकता हूँ कि scientifically जब वहारी body के अंदर hormonal changes होते हैं तो क्या होता है इस problem के बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा पेरेंट्स कहा रहे हैं पड़ो टीचर्स कहा रहे हैं पड़ो को यह नहीं बता रहा कि यहां से अपना ध्यान कैसे हटाएं अब वह भी क्या बताएंगे वो खुद अपना ध्यान नहीं रटा पार है मुझे लग रहा है यहां पर कुछ पेरेंट सुरदेर में बगावत करने वाले हैं यह ज्यादा हो रहा है हमारी संस्कृति में यह सब बाते अलावड नहीं है हमारे कल्चर में यह सब बाते फिट नहीं होती कौन सा कल्चर कौन सी संस्कृति यहां से समझो क्या मैं बोलने व कल्चर जो बनता है ट्रडिशन रिटेश जो बनते हैं वो बनते है शिचुवेशन के अकॉड़िंग सिचुवेशन करक्रटिर करा नहीं बनती भाई हिस्सवातों को समझना है कर लिखा है आफ है यह जो कुशार वना था आज से हजार साल पहले वह बिल्कुल परफेक्ट था उस हजार साल पहले व yours time के साप से आज के साप से के से मैं कैसे बातों को यहाँ इस अरज के टाइम में कैसे से रोकना है अगर इसको गलत कहें तो इन सब कामों में जाने से रोकना है तो आप क्या कर सकते थे उसके हाथ पैर बांध करके उसको कमरे में लॉक कर दो और जब शादी किया जो फटाबट से शादी करा दो जरुवती कि है अगर बढ़ने मत दो उसको फटाबट से चाइड मेरिज करा ओ काम खतम उस ताइम के साब से ठीक था आज आज आप कैसे रोकोगे और मैं सिर्फ सेक्शुल प्लेजर उनकी बात नहीं करता है जो फिजिकल लेवल पे हैं वो तो ही है एक मेंटल लेवल पे भी है कि समबड़ी ओंस्टू दूदाइट आप रोक नहीं सकते अपने बच्चों को उनके मोबाइल में उनके लाप टॉप में उनके कंप्यूटर में उनको सिर् जा रहा है कोई और डिरेक्शन दी जा सकती है इसको रोका नहीं जा सकता इसकी डेरेक्शन को चेंज किया जा सकता है मैंड की एनर्जी इसको कहीं और लगाया जा सकता है तो ये एक ऐसी पावर है जिसको डिजायर बोलते हैं है डिजायर ही दोनों तरफ अगर आप ध्यान से देखो जो भी मैंने अब तक कहा आज के सेशन में है डिजायर ही एक है कुछ पॉजिटिव करने का डिजायर कुछ बनने का डिजायर कुछ करते रहने का डिजायर अप एक डिजायर है जो आपको नीचे ले जाएगा आप धस्ते चले जाओगे एक डिजायर है जो आपको उपर उठा देगा हागे ले जाएगा परे ले जाएगा धीरे यही डिजायर आपकी सबसे बड़ी पावर बन जाएगा जो आज आपकी सबसे बड़ी विकनेस है और यह स आशा होुचाए हो यह हो जिस के अवेना भी बात करी इस वर्ट को कहने में भी नर लगता है सेक्स ऑठी हो उसकी अलावा और जाए गाए अ ज्यान खाने के उपर जाएगा खाने के उपर जाएगा आज हमारे लिए इंजॉइमेंट का मतलब क्या है शादी का मतलब क्या है शादी में शादी के लिए को नी आता खाने के लिए जाते हैं अरे भाई उस शादी में खाना बहुत बढ़िया था मज़ा आ गया खाना जब तक आप पेट की भूग को मिटाने के लिए खा रहे हो तब तक वो अमरित है और अगर खाना आप मन की भूग को मिटाने के लिए खा रहे हो तो वो जहर है इस सारी बाते हमको पता है अंदर तक लेकिन जड़ क्या है करने के लिए कुछ और है यूँ नहीं तो क्या करें खाने में मज़े लेंगे न यह तो करने के लिए और कोई धंका काम हो कोई और मकसद हो जिंदगी में कोई डिजायर हो उसको तो पूरा करें है यह नहीं तो क्या करें यही करो ना खाओ प्यों मस रहो एनर्जीज कहां चली गई खाने के उपर चली गई क्योंकि खाने में मज़ा है कौन कहता है खाने में मज़ा नहीं है और बहुत मज़ा आता है आपको जो फेवरेट खाना है वो आपके सामने आजाओ और खाई जाओ खाई जाओ खाई जाओ क्या फर्क पड़ता है क्या फर्क पड़ता है खाई जाओ खाई जाओ उसके बाद में फर्क पड़ता है उस दिल नहीं फर्क पड़ता है जिस आदमी की बॉड़ी ठीक काम नहीं कर रही उसका माइंड किसी भी हाल में ठीक काम करी नहीं सकता हो ही नहीं सकता इंपॉसिबल यही बात बुद्ध में भी कही थी आज से डाही जार सार पहले कि अगर हमको अपने माइंड को क्लियर रखना है शाप रखना है फोकस रखना है कन्फूजन को खतम करना है तो हमको अपनी बॉड़ी योपर काम करना ही पड़ेगा और कोई दूसरा आप्शन नहीं है एनरजी इसको सही डिरेक्शन देनी है हूं है वह एनरजी जो खाने पीने में जा रही है उसको लगाना है exercise में उसको लगाना है खेलने में उसको लगाना है physically work out करने में कुछ करने में अपने taste को धीरे धीरे बदलने में महां से हट करके जो मिर्च मज़ाले वाली ऐसे जो चीज़े हैं टेल वाली और यह सब चीज़े यहां से अटा करके fruits में vegetables में ऐसे सी चीज़ों में और जादा नहीं बोलूगा नहीं तो ऐसे लगे nutrition की class चाल रहे हैं आगे बढ़ते हैं तो यह मैंने आपको तीन चीज़े बताई और क्या है जिसमें मज़ा आता है नींद आलस सोने में बड़ा मुर्णा आता है सोते रो रिकॉर्ड बनाते रो नींद अगर आप लिमिट में लो तो बहुत बढ़िया है अमरित है और जर्वत से ज्यादा लो तो जहर जहर और क्या है इसके अलावा कॉमेडी अब यह बात बड़ी अजीब लग रही है सुनने में लेकिन ध्यान से समझना बोलते हैं लाफ्टर इस दा बेस्ट मेडिसिन सच है बट मेडिसिन की भी एक लिमिट होती है आपने दो घंटा लग करके पढ़ाई करी दिमाग का धही हो गया उसके बाद में बैट करके आप 15 मिनिट के लिए कोई कॉमेडी वीडियो देख रहे हो इंटरनेट पे वो तो ठीक है लेकिन पूरा दिन बैठे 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 बस कॉमेडी की तरफ ही घुमते रहो तो क्य कॉमेडी है एक ठके होए माइंड को रिलाक्स करने का नाव वो माइंड जो ठका हुआ है उसको रिलाक्स करने के काम आती है कॉमेडी पट इसी रिलाक्सेशन से अगर आप अटाच हो जाओ तो क्या होगा परबात कर देगी कि समझो यह गोली के जैसी है जो depression patient होते उंको relax करने की गोलिया दी जाती है उनके mind को relax करने की medicine दी जाती है laughter भी ऐसे एक medicine है जो natural है लेकिन वह भी खतर नाव है अगर जरुद से जादा आप उससे अटाच हो जाओ जीब लग रहे हैं इसारी बात्ते सुनने से ने रहे लाशी किक बात कॉछ महरी गलभी होई थो है एं जड़ जो है हो को है जड़ फिल कि नहीं है आपके इवाद समय करने के लिए कוך ही नहीं तो काली दिमाग शैतान का घर utilize का कर रहा है जो करना कि एक तरफ है मजा में एक तरफ है दर्द, इन दोनों के बीच में बैलेंस क्रियेट करना है, बैलेंस क्रियेट करना है, मैं ये नहीं कह रहा है कि सिर्फ ये करना है या सिर्फ वो करना है, नहीं, दोनों के बीच में बैलेंस क्रियेट करना है, अरे मैं भी मुवीज देखता हूँ, मैं भी बहुत कॉम ज़रूरी है उसको करने के लिए जो मैं करना चाहता हूँ चाहे उसको करने में कितना भी दर्द कियो ना हो उस दर्द को सेहने के लिए मैं तयार हूँ लोग मज़ा तो चाहते हैं लेकिज दर्द शहना नहीं चाहते हैं यह ज़ट है हमारी लाइफ की सारी प्रॉब्मुर्ब्स की चाहते तो हैं कि लाइफ में कुछ बड़ा कर जाएं बाट बढ़े सक्षिफुल हो जाएं लेकिन उसके लिए जो दर्द सहना पड़ेगा मतलब कि पढ़ना पड़ेगा या कुछ भी ऐसा करना पड़ेगा जिसमें कि आपको दर्द हो आपके mind को या आपकी body को वो काम हम नहीं करना चाते हैं और success मिलेगी आपको वो ही काम करने से तो क्या निकला आज के सेशन से अगर मैं इसको समप करूँ एक लाइन के अंदर-अंदर कि इस दुनिया में desire से बड़ी constructive power और कोई नहीं सब कुछ बदला जा सकता है अपनी जिन्दगी में भी और इस पूरी दुनिया में भी इस पूरी की पूरी दुनिया को एक नई direction दी जा सकती है उस desire की वज़े से अगर यह desire सही direction में है तो यही desire अगर गलट direction में चला जाए तो इससे बड़ी destructive power भी इस पूरी दुनिया में और कोई लाए जो लोग already एक particular age पे पहुँच चुके है मैं उनके लिए नहीं बोल रहा लेकिन आज यहां पर जो students बैठे हुए है जिनके आगे अपनी पूरी की पूरी जिन्दगी पड़ी हुई है उनको यह फैसला करना होगा भाई और आपके फैसले के उपर इंडिया का ने इस पूरी दुनिया का future इस पूरी दुनिया को बदल देगा क्या फैसला करोगे आप किसको चुनना है और किसको छोड़ना है किसको लिमिट में करना है और किस तक जाना है जिस तक जाने में डर लग रहा है उस डर को face करना है उस दर को सेना है कैसे तो अंदर से सिर्फ एक चीज बोलते रहना है सिर्फ एक line कि मुझे जिन्दगी में कुछ करना है मुझे कुछ करना है, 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 इसको छोड़ना नहीं है, इसको पखड़नार के रहना है, असान है, बहु वो करना भी आसान है अरे तो कौन रोकेगा आपको भाई सोचो